Studywithskc YouTube channel में आप सभी का स्वागत। मैं सुमित कुमार एक बार फिर आप सभी के लिए लेकर आया हूँ पर्यावरण के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रहे हैं। तो ये सारे जो हमारे क्वेश्चंस हैं ये वन लाइनर क्वेश्चंस हैं। तो जो बच्चे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को please subscribe, like and share करना ना भूलें और बेल आइकन के जो बटन दे रखा है उसको प्रेस कर लें, जिससे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहे। तो शुरू करते हैं अपने पर्यावरण के महत्वपूर्ण प्रश्न वन लाइनर। राजीव गांधी के नेतृत्व में पर्यावरण एवं वन मंत्रालय का सृजन कब हुआ? तो ये हुआ था 17 सितंबर 1985 में। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया था? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। ये हुआ था उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में, काफ़ी बार पूछा गया है। इंदिरा गांधी द्वारा विश्व की सबसे बड़ी वन्य जीव परियोजना को प्रारंभ कब किया गया? तो ये किया गया था 1972। इस, ये क्वेश्चन जो है वन्य जीव संरक्षण अधिनियम भी आ सकता है लिखा हुआ। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय हरित न्याय अधिकरण अधिनियम कब पारित हुआ? तो ये हुआ था 2010 में। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये भी। पर्यावरण को विकास के साथ पहली बार किस पंचवर्षीय योजना के साथ जोड़ा गया? ये बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये जोड़ा था हमारा चौथी पंचवर्षीय योजना। आदि मानव की भौतिक पर्यावरण की कार्यात्मकता में भूमिका किस प्रकार की थी? पाता और दाता। पाता का मतलब हो गया रिसीवर और दाता हो गया डोनर यानी कंट्रीब्यूटर। कौन सा मानव पर्यावरण का विध्वंसक माना जाता है? तो वो माना जाता है प्रौद्योगिकी मानव। कौन सी विधा ने मानव को सामूहिक जीवन प्रदान किया? तो ये किया है पशुपालन ने। अगला क्वेश्चन है, खेती की सर्वाधिक पुरातन प्रणाली है तो वो है हमारी झूम खेती। और झूम खेती भारत में कहाँ होती है? पूर्वोत्तर भारत में होती है। ठीक है। अगला क्वेश्चन है, विश्व तथा भारत में आज भी झूम कृषि कहाँ प्रचलित है? तो ये दक्षिण एवं दक्षिणी पूर्वी एशिया एवं पूर्वोत्तर भारत में होती है। मनुष्य के लिए सर्वाधिक कार्यक्षम तापमान तथा आर्द्रता कितनी होती है? तो ये होती है 25 डिग्री सेल्सियस तापमान होना चाहिए और 60% आर्द्रता। भारत की दामोदर नदी परियोजना किस नदी परियोजना की अनुकृति है? तो ये है टेनेसी घाटी 1940 यूएसए।
विश्व की सर्वाधिक अवसाद का परिवहन करने वाली दो नदियाँ हैं। पहली नदी है येलो नदी, ये चीन में है, और गंगा नदी है भारत। पश्चिमी बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? ये कहा जाता है दामोदर नदी को। किस नदी को बिहार का शोक उपमा प्रदान किया जाता है? कौन सी नदी है वो? कोसी नदी। अगला क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, भोपाल गैस त्रासदी कब और किसके कारण हुई थी? तो ये हुआ था तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को। और कारण क्या था, वहाँ पे जो केमिकल है मिथाइल आइसोसाइनाइट वो <clears throat> रिसीव हुआ। भारत में गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत विभाग की स्थापना कब की गई? तो ये हुई थी उन्नीस सौ बयासी में। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान कहाँ स्थित है? यह है नागपुर में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय नवीनीकरण ऊर्जा विकास अधिकरण की स्थापना की गई थी, तो ये हुई थी हमारी उन्नीस सौ सतासी में। आशा करता हूँ कि आपको सभी क्वेश्चंस जो हैं बहुत अच्छे लगे और सभी को आप नोट कर लें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सेकंड पार्ट लेकर अपना पर्यावरण का। जय हिंद।